आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे लेसन फाइव वन से लेकर के फोर तक का मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है। जितना भी आपका important objective लेसन वन से फोर का था उसमें मैंने बता दिया है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग lesson five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, जैसा कि आपको मालूम है कि इंग्लिश सौ मार्क्स का जो आपका लिटरेचर है तो prose सेक्शन में आपका ग्यारह लेसन पढ़ना है, जिसमें से ये लेसन आपका पांचवा है। तो लेसन फाइव और इलेवन जितना भी आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को ज़रूर आप लोग अंत तक देखिएगा, दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो एक एक पॉइंट को बढ़िया से समझिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेसन फाइव, जिसका नाम है ideas that have helped mankind. Hindi आपका होता है विचार जो मानव जाति की मदद की है, वैसा थॉट जो मानव जाति के लिए मददगार साबित हुआ है। तो लेसन फाइव आप समझ गए, ideas that have helped mankind. बात करें तो यह एक ऐसे आपका है, क्या है, ऐसे है। तो Bertrand Russell ideas that have helped mankind को किसने लिखा है, बर्ट्रेंड रसेल जी ने, जो कि ब्रिटिश थे। इनके जन्म की बात करें, point number one, Bertrand Russell ji का जन्म आपका अठारह सौ बहत्तर यानी कि 1872, और इनकी मृत्यु हुआ था 1970 में 1970, जो कि एक ब्रिटिश फिलोसफर, हिंदी होता है दर्शन शास्त्री, हिस्टोरियन इतिहासकार, मैथमेटिशियन गणितज्ञ, एडवोकेट वकील, सामाजिक सुधारकों के पक्षधर तथा बीसवीं शताब्दी के एक प्रमुख तर्कशास्त्री थे। देखिए यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछ लेगा कि बर्ट्रेंड रसेल का जन्म और मृत्यु, इसके साथ साथ आपका पूछ लेगा कि वे क्या थे, तो भाई फिलोसफर, हिस्टोरियन, मैथमेटिशियन, एडवोकेट, सामाजिक सुधारकों के पक्षधर तथा बीसवीं शताब्दी के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। कभी-कभी आपका पूछ लेता है कि कौन सी शताब्दी के लेखक थे आपका बर्ट्रेंड रसेल जी, तो आंसर आपका होगा बीसवीं शताब्दी। एक एक पॉइंट को बढ़िया से समझिएगा लोग। तो ये आप समझ गए बर्ट्रेंड रसेल जी के बारे में कि एक ब्रिटिश थे, जन्म इनका अठारह सौ बहत्तर, मृत्यु उन्नीस सौ सत्तर, एक फिलोसफर, हिस्टोरियन, मैथमेटिशियन और एडवोकेट थे।
दूसरा point very very important, Russell ji को साहित्य का नोबेल पुरस्कार 1950 में प्रदान किया गया। ठीक है, 1950 रसेल को साहित्य का नोबेल पुरस्कार, जैसा कि मैंने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बताया, बिल्कुल याद कर जाइएगा, इस पॉइंट को तो आपको बिल्कुल नहीं भूलना है। रसेल जी को साहित्य का नोबेल पुरस्कार कब मिला? 1950 में। अब बात करें इनकी प्रमुख रचनाएं, हिज मेजर वर्क्स इंक्लूड, इसका मैं आपको एक ट्रिक भी बताऊंगा, आसानी से आपको याद भी हो जाएगा। तो पहले वर्क्स की बात कर ले तो इम्पोर्टेंट वर्क्स इनका है a history of philosophy, human knowledge, has man a fact and fiction, marriage and morals, roads to freedom, in praise of idleness, और लास्ट इनका है why I am not a Christian. तो इसका ट्रिक है कि इतिहास ज्ञान देता है, बस इस ट्रिक को आप याद कर जाइएगा। इतिहास जो है ना वो ज्ञान देता है इंसान को। एक क्रिश्चियन की शादी रोड पर हुआ जिसकी प्रशंसा हुई, ये यदि आपका पॉइंट याद है तो आप इजीली आंसर दे दीजिएगा। तो ट्रिक क्या है? इतिहास ज्ञान देता है इंसान को। अब समझते हैं, इतिहास से आपका हो गया है हिस्ट्री ऑफ फिलोसफी में आपका हिस्ट्री है। दूसरा है ज्ञान देता है तो ह्यूमन नॉलेज हो जाएगा, तो नॉलेज में आपका ज्ञान आ जाएगा। फिर आपका है इंसान को, तो आप ये वर्ड्स इनका याद रखिएगा कि has man a fact and fiction, तो मैन इसमें आपका दिख गया। क्रिश्चियन से आप याद रखिएगा why I am not a Christian, ठीक है। शादी से याद रखिएगा मैरिज एंड मोरल्स, रोड पर हुआ ना तो रोड्स टू फ्रीडम, और आपका लास्ट है प्रशंसा, तो इन प्रीज ऑफ आइडलनेस। तो ये आपका ट्रिक से याद हो गया। तो इतिहास ज्ञान देता है इंसान को, एक क्रिश्चियन की शादी रोड पर हुआ जिसकी प्रशंसा हुई। तो ये यदि ट्रिक आपका Exam में पूछा इनका वर्क्स, तो ये ट्रिक आपको एक से दो नंबर दिला देगा। कभी-कभी पूछ लेता है क्वेश्चन आंसर में कि write the three works of Bertrand Russell, तो वहाँ भी आपको काम आएगा। तो याद रखिएगा ट्रिक को, इतिहास ज्ञान देता है इंसान को, एक क्रिश्चियन की शादी रोड पर हुआ जिसकी प्रशंसा हुई। तो ये आपका हो गया lesson five, ideas that have helped mankind, विचार जो मानव जाति की मदद की है, बर्ट्रेंड रसेल जी के द्वारा लिखा गया। कहाँ के थे? ब्रिटिश थे, एक ब्रिटिश दर्शन शास्त्री, इतिहासकार, गणितज्ञ, सामाजिक सुधारकों के पक्षधर। नोबेल पुरस्कार कब मिला? 1950 में। अब नेक्स्ट बात करते हैं लेसन सिक्स, दी आर्टिस्ट कलाकार, दी आर्टिस्ट क्या है आपका? स्टोरी है। देखिए मैंने पहले भी आपको बताया है कि जितना चैप्टर आपका एसे होगा तो जो एसे होगा उनके जो एसेइस्ट होंगे निबंधकार, उनकी बायोग्राफी आप बिल्कुल बढ़िया से याद कर जाइएगा और जो स्टोरी होगा उसको बढ़िया से पढ़ लीजिएगा। तो दी आर्टिस्ट से आपका जो क्वेश्चन पूछेगा ना वो आपका बीच में से भी पूछेगा स्टोरी के। तो इसमें मैं आपको बीच से भी क्वेश्चन बता रहा हूँ कि आपका जो एग्ज़ाम है बिल्कुल बढ़िया से जाए, आपको हंड्रेड में कम से कम नाइन्टी नाइन मार्क्स तो ज़रूर आने चाहिए। तो बस जितना से जितना हो सके आप लोग लाइक और शेयर करते रहिए। तो लेसन सिक्स की अब स्टार्ट करते हैं। दी आर्टिस्ट कलाकार एक स्टोरी है, सीगा नोया जी के द्वारा लिखा गया। देखिए ये आप कैसे याद रखिएगा, आर्टिस्ट कलाकार लोग हमेशा नया नया सीखते हैं, तो सीखना से सीगा याद रखिएगा, आपको कहानीकार का नाम बिल्कुल याद हो जाएगा। अब बात करते हैं इनके जन्म और मृत्यु की। तो जन्म अठारह सौ तिरासी और मृत्यु उन्नीस सौ इकहत्तर। पहला पॉइंट आपका है सीगा नोया अठारह सौ तिरासी में जन्म, उन्नीस सौ इकहत्तर में मृत्यु। बीसवीं सदी के एक प्रसिद्ध जापानी लघु कथा हैं। ये कहाँ के थे? जापान के। ये भी पॉइंट याद रखिएगा। दूसरा पॉइंट आपका है कि दी आर्टिस्ट कहानी में एक जापानी बालक सेबी का जिक्र है। जैसे ही जिस क्वेश्चन में सेबी का जिक्र होगा आंसर आपका हो जाएगा दी आर्टिस्ट। सेबी बारह वर्ष का था, अब तक प्राइमरी स्कूल में पढ़ता था। देखिए सेबी कितने वर्ष का था, हमको तो लग रहा है कि कम से कम पाँच से छः बार आपके फाइनल एग्जाम में पूछा है, तो इसको तो आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सेबी बारह वर्ष का था और कौन सा स्कूल में पढ़ता था? प्राइमरी स्कूल में। चौथा पॉइंट आपका है कि सेबी बाजार से प्रायः गॉड खरीदता था। कभी-कभी गॉड आपका पूछ लेता है कि गॉड क्या था, तो आंसर आपका हो जाएगा एक प्रकार का फल। पांचवा पॉइंट की बात करें तो Sebi lived in a small harbour town. एक छोटा सा हार्बर टाउन था, वहीं पे ये सेबी रहता था। The old women ask ten sen for the gourd. आपने कहानी पढ़ा होगा तो जरूर याद होगा कि उस औरत ने कितना मूल्य बताया था उस गॉड का, जो कि एक प्रकार का फल था, तो टेन सेन यानी कि दस सेन। सातवां, his father worked at a carpenter's shop. उसके पिताजी कहाँ काम करते थे? एक बढ़ई के दुकान में। Sebi's father fetched his hammer and systematically smashed them to pieces. आपने कहानी में जरूर पढ़ा होगा कि सेबी के पिताजी हथौड़े से उसके सारे गॉड को तोड़ दिए थे, टुकड़े टुकड़े कर दिए थे। कहानी आपको बिल्कुल मालूम है।
कहानी में आपने पढ़ा होगा कि जब मोरल साइंस के जो नैतिक शिक्षा के टीचर पढ़ा रहे थे तो सेबी क्या कर रहा था, बेंच के नीचे उस फल को पॉलिश कर रहा था, जिससे वे नाराज हो गए और घर आकर के बोले। तो माँ जब उसके पिताजी आए तो सारी बात बताई। उसके बाद पिताजी गुस्से में आकर हथौड़े से पूरे उसके जो गॉड फल थे जिसने, जिसको वो अपने कमरे में सजा करके रखा था, सारे को तोड़ दिए। तो ये कहानी है आपका दी आर्टिस्ट, कलाकार। दी आर्टिस्ट क्या है आपका स्टोरी है, सीगा नोया जी के द्वारा लिखा गया है। जन्म कब? अठारह सौ तिरासी, मृत्यु उन्नीस सौ इकहत्तर। एक जापानी लघु कथा है। और कहानी में किस कैरेक्टर? सेबी, कितने वर्ष का? बारह वर्ष का। और कित, और कौन से स्कूल में पढ़ता था? प्राइमरी स्कूल में। ठीक है। Sebi lived in a small harbour town. अब बात करते हैं लेसन सेवन की, ए चाइल्ड इज बॉर्न, जो कि एक ऐसे है, एक बच्चे का जन्म के बारे में है। जर्मन ग्रियर जी के द्वारा ये ऐसे लिखा हुआ है, ए चाइल्ड इज बॉर्न. तो याद रखिएगा बच्चा कहाँ का था? जर्मनी का, जर्मन से जर्मनी ऐसे है। और जर्मन ग्रियर जी के बारे में मैं आपको बता दूं, ऑस्ट्रेलिया में जन्म हुआ। कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। अब एक एक पॉइंट को बढ़िया से समझते हैं। तो देखिए, पहला पॉइंट आपका है कि ऑस्ट्रेलिया में जन्मी एवं पढ़ी लिखी जर्मन ग्रियर का जन्म 1939, ये एक प्रसिद्ध नारीवादी लेखिका हैं। कहाँ जन्म? ऑस्ट्रेलिया में जन्म हुआ 1939। एक फेमस फेमिनिस्ट राइटर, ठीक है, एक नारीवादी लेखिका। In her well known works, देखिए इनकी जो रचना है उसका भी मैं आपको ट्रिक बताऊंगा तो आसानी से आपको याद हो जाएगा। द फीमेल यूनक 1970 में प्रकाशित हुआ। The politics of human fertility 1984 and the change 1991। अब देखिए इसको कैसे याद करिएगा, बिल्कुल आसान सा ट्रिक है। औरत राजनीति में आई और बदल गई। Lesson seven a child is born का सबसे आसान सा ट्रिक, औरत राजनीति में आई और बदल गई। ट्रिक आपका है औरत राजनीति में आई और बदल गई। अब देखिए द फीमेल यूनक, फीमेल से आपका औरत, महिला, राजनीति, the politics of human fertility बदल गई, द चेंज 1991। तो ये आपका हो गया lesson seven a child is born, जो कि एक ऐसे है, जर्मन ग्रियर जी के द्वारा लिखा गया। जर्मन ग्रियर जी का जन्म 1939, मृत्यु अभी नहीं हुआ है। कहाँ पे जन्म इनका? ऑस्ट्रेलिया में, एक फेमस फेमिनिस्ट राइटर।
ट्रिक इनका क्या है? औरत राजनीति में आई और बदल गई। The female eunuch, the politics of human fertility and the change. तो ये हो गया आपका लेसन सेवन। अब चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर लेसन एट की तरफ। अब बात करते हैं लेसन एट की। How free is the press एक ऐसे है डोरोथी ले सायर्स जी के द्वारा लिखा गया। अब इनके जन्म और मृत्यु की बात करते हैं तो डोरोथी ले सायर्स जी का जन्म 1893, अठारह सौ तिरानवे में जन्म और उन्नीस सौ सत्तावन में मृत्यु। ये नोट कर लीजिए आप, अठारह सौ तिरानवे में जन्म, उन्नीस सौ सत्तावन में मृत्यु। एक निबंधकार, एसेइस्ट, नाटककार, प्लेराइट, कवि तथा जासूसी कथाओं की लेखक, poet and writer of detective fiction ने सोमरविले कॉलेज ऑक्सफोर्ड से शिक्षा प्राप्त की। डोरोथी ले सायर्स जी का जन्म और मृत्यु आपने नोट कर लिया। साथ ही साथ एक निबंधकार, एसेइस्ट, नाटककार, प्लेराइट, कवि तथा जासूसी कथाओं की लेखक, poet and writer of detective fiction ने सोमरविले कॉलेज ऑक्सफोर्ड से शिक्षा प्राप्त की। दूसरा पॉइंट आपका है 1915 में सायर्स ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से स्नातक होने वाली पहली महिलाओं में से एक बनी। 1915 में सायर्स ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से स्नातक होने वाली पहली महिलाओं में से एक बनी। याद रखिएगा 1915। अब इनके वर्क्स की बात करें, बिल्कुल आसान है, ट्रिक ही है जो आपको याद हो जाएगा। Her published works Cloud of Witness, Unnatural Death, Lord Peter Views the Body, Nine Tailors and Gaudy Night. अब ये ट्रिक को समझते हैं। अचानक रात में बादल फटने से पीटर नाम का एक टेलर की मौत हो गया। अचानक रात में बादल फटने से पीटर नाम का एक टेलर की मौत हो गया। अब देखिए बादल से याद रखिएगा, cloud of witness, cloud means बादल, अननेचुरल डेथ मौत, लॉर्ड पीटर, पीटर नाम, और nine tailors, not nine tailors में आपका टेलर आ गया। तो आप याद रखिएगा lesson eight how free is the press में कि अचानक रात में बादल फटने से पीटर नाम का एक टेलर की मौत हो गया। तो पब्लिश्ड वर्क्स कौन कौन आपका हो गया? Cloud of Witness, Unnatural Death, Lord Peter Views the Body, Nine Tailors and Gaudy Night. Okay, ये डोरोथी ले सायर्स जी के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, ये एक निबंधकार, नाटककार, कवि तथा जासूसी कथाओं की लेखक, poet and writer of detective fiction 1915 में सायर्स जी ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से स्नातक होने वाली पहली महिलाओं में से एक बनी। लेसन नाइन की बात करें, दी अर्थ, जो कि एक स्टोरी है, एच ई बेट्स जी के द्वारा लिखा गया। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया कि जो स्टोरी होता है उसका पार्ट्स ऑफ द बॉडी, यानी कि जो मुख्य भाग है कहानी का, जो बीच का भाग है, उससे क्वेश्चन पूछता है। तो आप जितना भी तीन तो स्टोरी है ही उसको बढ़िया से पढ़ लीजिएगा। देखिए स्टोरी कौन कौन सा है मैं आपको बता रहा हूँ। आपका पहला है पिंच ऑफ स्नफ, याद रखिएगा, a pinch of snuff, the artist और उसके बाद दी अर्थ। एच ई बेट्स के बारे में समझते हैं। जन्म 1905, मृत्यु 1974। जन्म मृत्यु भी आपका पूछ लेता है, तो साथ ही साथ जन्म और मृत्यु को भी याद आप लोग करते चलिएगा, बिल्कुल इजी है, आपको याद हो जाएगा। तो एच ई बेट्स का जन्म 1905, मृत्यु 1974। सेंट्रल इंग्लैंड में नॉर्थ हैम्पटन में जन्मे अंग्रेजी देहात के साथ जुड़े हुए थे। 21 वर्ष की उम्र में, 21 एज, 21 वर्ष की उम्र में इनका पहला उपन्यास क्या हुआ, प्रकाशित हुआ। किनका? एच ई बेट्स जी का। इंपॉर्टेंट वर्क्स विद ट्रिक, आसानी से आपको याद हो जाएगा, बस ध्यान पूर्वक देखिएगा। तो पहला वर्क्स जो आपके बुक में दिया है, fair stood the wind for France, the purple plain, the jacaranda tree, the scarlet sword, the darling buds of May. कैसे याद कीजिएगा, देखिए ट्रिक को। फ्रांस में पर्पल रंग का एक पेड़ है जिसे मई में तलवार से काटा गया था। तो देखिए आप याद रखिएगा, France, fair stood the wind for France, बिल्कुल आपको याद हो गया। पर्पल से याद रखिएगा कलर, ट्री पेड़, और आपका है सोड तलवार, और the darling birds of May, मई आपका याद हो गया। तो याद हो गया, बिल्कुल आसान सा ट्रिक है। फ्रांस में पर्पल रंग का एक पेड़ है जिसे मई में तलवार से काटा गया था, बिल्कुल आपको याद हो गया। अब कहानी के बीच के भाग को समझते हैं। जॉनसन एक किसान, उसका बेटा बेंजी, बेंजी की पत्नी फ्लोरेंस। ये पॉइंट आपको एक मार्क्स जरूर दिला देगा। तीसरा point very very important, Johnson एक किसान है, एक किराएदार किसान था, उसका बेटा का नाम बेंजी, बेंजी की पत्नी का नाम फ्लोरेंस। आपने कहानी पढ़ा होगा तो इजीली आप समझ रहे होंगे। Point number four, Johnson was more interested in preaching. ये आलसी थे, ये ज़्यादा समय उपदेश देने में ही बिताते थे।
पॉइंट नंबर फाइव, बेंजी ने चौदह साल की उम्र में स्कूल छोड़ा तो उसके पास कितनी मुर्गियाँ? चालीस से पचास। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। बेंजी ने चौदह साल की उम्र में स्कूल छोड़ा तो उसके पास कितनी मुर्गियाँ थी? चालीस से पचास। Point number six, very very important, इक्कीस वर्ष होने पर जॉनसन ने अपने बेटे बेंजी को पासबुक दिया तो उसमें कितने पैसे थे? 230 पाउंड। डबल मार्क कर लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को। 21 वर्ष होने पर जॉनसन ने अपने बेटे बेंजी को पासबुक दिया जिसमें कितने पैसे थे? 230 पाउंड। तो जॉनसन का नाम आते ही लेसन नाइन आप लोग याद रखिएगा। अब बात करते हैं lesson ten, India through travellers eye, Pearls Buck ji के द्वारा लिखा गया है। जन्म से अमेरिकन पर्ल्स बक, जन्म अठारह सौ बानवे, eighteen hundred ninety two, nineteen seventy three में मृत्यु। का पालन पोषण धर्म प्रचारक माता पिता द्वारा किया गया। वह एक चीनी विश्वविद्यालय में पढ़ी। उनके जीवन, उनके जीवन के निजी तथ्यों पर आधारित माई सेवरल वर्ल्ड्स से इस पाठ को लिया गया है। यदि Exam में पूछा कि इंडिया थ्रू ट्रेवलर्स आई कहाँ से लिया गया है तो आंसर याद रखिएगा माई सेवरल वर्ल्ड्स से लिया गया है। Point number three, very very important question, कितना बार Exam में आ चुका है कि पर्ल्स बक जी को साहित्य का नोबेल पुरस्कार कब मिला, तो आंसर याद रखिएगा नाइनटीन थर्टी एट, उन्नीस सौ अड़तीस। देखिए वीडियो को आप जरूर शेयर कीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है प्लस टू के लिए जो 12th में है, जिनका इस बार पेपर है। आप लोग लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। लेसन ग्यारह की बात करें, ए मैरिज प्रपोजल, शादी का प्रस्ताव, जो कि एक कॉमेडी है, आपको बिल्कुल मालूम है। एंटोन चेकोव जी के द्वारा लिखा गया। 1860 में इनका जन्म, 1904 में मृत्यु। पहला पॉइंट, ये रूस के एक महान नाटककार तथा लघु कथा लेखक थे। कहाँ के थे एंटोन चेकोव? रूस के। दूसरा, चुबेकोव जमींदार था, उसकी बेटी नटालिया, आप पढ़े हैं कहानी तो आपको जरूर मालूम होगा। बेटी नटालिया जिसकी उम्र 25 वर्ष, पड़ोसी था लोमो। नटालिया के कुत्ता का नाम लीप और लोमो का कुत्ता का नाम गैस था। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपका है। नटालिया के कुत्ता का नाम लीप और लोमो का कुत्ता के नाम गैस। तो ये आपका हो गया लेसन ग्यारह, मैरिज प्रपोजल। तो इस वीडियो में मैंने आपका कंप्लीट करा दिया prose सेक्शन इंपॉर्टेंट जितना भी है, बस एग्जाम से पहले एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। लेसन वन से लेसन ग्यारह तक का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया, बस आपको अच्छी तरह से एक बार देख लीजिएगा, आपको बिल्कुल याद हो जाएगा। और शेयर करना नहीं भूलिएगा दोस्तों में। ओके, धन्यवाद।